हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर पूजा है। मैं Agra में कंसल्टेंट orthodontist हूँ और आज मैं आपको बताना चाहूँगी कि braces treatment के रिस्क फैक्टर्स क्या हैं। बहुत से पेशेंट्स हमसे क्वेरी लेकर आते हैं कि हमें ब्रेसेस लगवाने हैं, पर क्या इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी होंगे? तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करते हैं कि क्या ब्रेसेस के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। तो कम ऑन लेट्स डिस्कस। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि braces treatment में जो सबसे एक बेसिक प्रॉब्लम आती है वो है दांतों की साफ़ सफाई रखने के बारे में। पेशेंट्स बहुत बार ब्रेसेस लगने के बाद उतने अच्छे से ब्रश नहीं कर पाते हैं जैसे वो पहले किया करते थे, तो उसमें खाने के पार्टिकल्स फंसे रह जाते हैं ब्रेसेस और वायर के बीच में, जिसे हम प्लाक कहते हैं, जिसमें बैक्टीरिया एक्यूमुलेट होकर वहाँ पे इनेमल को डीकैल्सिफाई करने लगते हैं, जिसे हम अपनी भाषा में वाइट स्पॉट लीजन्स कहते हैं, जो कि बाद में इनेमल पे कैविटीज़ बना देती हैं। तो एक ये बहुत ही बड़ा एक रिस्क फैक्टर है braces treatment का। अगर आप प्रॉपर तरीके से हर बार खाना खाने के बाद अपने orthodontist के द्वारा बताया हुआ ब्रश, पेस्ट और ब्रेसेस के लिए बताया गया माउथ वॉश नहीं यूज़ कर पा रहे हैं तो डेफिनेटली आप इस रिस्क फैक्टर के अंडर आ सकते हैं, आपको कैविटीज़ हो सकती हैं। तो इट इज़ ऑलवेज बेटर कि आप हर बार खाना खाने के बाद अपने प्रेस्क्राइब्ड पेस्ट और माउथ वॉश को यूज़ करें and you have to keep your teeth बिल्कुल clean. Coming to the next risk factor, next risk factor है रूट रिजॉर्प्शन, यानी कि जब ब्रेसेस और वायर से आपके टीथ को मूव कराने के लिए फोर्स डाला जाता है और अगर वो अनवांटेड फोर्स हो या एक्सेसिव फोर्स हो तो हमारी रूट का कुछ पार्ट गल जाता है, जिसे रूट रिजॉर्प्शन कहते हैं, and it will be replaced by soft tissue. Root resorption के लॉन्ग टर्म में कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं जैसे टूथ मोबिलिटी या कुछ और, तो ये भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है braces treatment का। इसके बाद आता है एंकाइलोसिस। एंकाइलोसिस में क्या होता है, जब हम आपके टीथ पर ब्रेसेस और वायर से फोर्स डालते हैं और उसमें प्रॉपर तरीके से वो नहीं हो पाता है एग्जर्ट, तो हमारा जो टूथ है वो बहुत बार बोन के साथ जुड़ जाता है, एक जुड़ाव हो जाता है जो फिर वहाँ से वो हट नहीं पाता, इसे एंकाइलोसिस कहते हैं। इससे हमें बहुत बार कभी-कभी पेशेंट के डिज़ायर टूथ मूवमेंट करने में प्रॉब्लम आती है क्योंकि दांत बोन के साथ एंकाइलोज हो गया है, तो फिर ऐसी स्थिति में दांत उस जगह पे मूव नहीं होता और जहाँ उसे स्पेस मिलती है वो उस जगह पे मूव होने लगता है। So it might result in unwanted tooth movements. चलिए अब आगे चलते हैं तो हम बात करते हैं नेक्स्ट रिस्क फैक्टर की। Braces treatment में एक और बहुत इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है जो है रिलैप्स का। रिलैप्स यानी कि दांतों का अपने पुरानी शेप में लौट के वापस आ जाना।
देखिए, ये बहुत केसेस हैं उनमें पाया जाता है जहां आप अपने orthodontist द्वारा दिए गए रिटेनर्स को सही तरीके से और सही समय तक नहीं पहनते हैं। ये mostly patient dependent risk factor है, जहां आपको प्रिस्क्राइब किया गया है कि आप ट्रीटमेंट ओवर होने के बाद रिटेनर को फुल टाइम पहनेंगे या अकॉर्डिंग टू प्रिस्क्राइब टाइम तक पहनेंगे और आप उसे नहीं पहनते हैं तो बहुत बार दांतों की टेंडेंसी होती है अपनी पुरानी मैलोक्लूजन वाली स्थिति में लौट जाने की। इस स्थिति को हम रिलैप्स कहते हैं। तो मेरा एडवाइस यही है कि रिलैप्स से बचने के लिए आपको अपने orthodontist से प्रॉपर सलाह लेकर अपने रिटेनर को फुल टाइम वियर करना चाहिए और orthodontist से कंसल्ट करने के बाद ही आपको अपना रिटेनर पहनना बंद करना चाहिए। आगे चलते हैं हम। इसमें मैं आपको बताना चाहूँगी कि ब्रेसेस के ट्रीटमेंट में बहुत बार मसूड़ों की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं, जिसे हम जिंजिवाइटिस और पेरोटाइटिस कहते हैं, जिसमें प्लाक हमारा मसूड़े के अंदर एक्यूमुलेट होता रहता है और मसूड़ों में सूजन पैदा कर देता है। जब ये सूजन बहुत अंदर तक दांतों के एक्यूमुलेट हो जाती है तो वो जो दांत की सराउंडिंग फाइबर्स हैं, पेरियोडोंटल फाइबर्स और इवन बोन तक पहुंच सकती है, जिससे दांत आपका मोबाइल भी हो सकता है। तो इसलिए आपको जिस तरह से भी डेंटल हाइजीन मेंटेन करने के बारे में समझाया जाए उसे फॉलो करें, ताकि आपको मसूड़ों से रिलेटेड कोई भी दिक्कत आपके braces treatment के दौरान ना हो। मेरी आपको यही सलाह है। फाइनली फ्रेंड्स, मैं आपको लास्ट में बताना चाहूँगी, जो लास्ट हमारा रिस्क फैक्टर है वो है टेम्पोरोमैंडिबल जॉइंट, यानी जो हमारा ये जॉइंट है, जबड़े का जॉइंट है, इसमें कुछ पेशेंट्स पेन की कंप्लेन करते हैं ड्यूरिंग braces treatment, या फिर मांसपेशियों में, जबड़े की मांसपेशियों में, चीक्स में यानी गालों में। इसके अलावा कभी-कभी आपको वायर भी इरिटेट करता है, वायर कहीं आपको गाल के अंदर या मसूड़ों में प्रिक कर सकता है। सर दर्द की शिकायत हो सकती है। कुछ पेशेंट्स दांतों में पेन की भी शिकायत लेकर आते हैं। तो ये छोटे-मोटे रिस्क फैक्टर और साइड इफ़ेक्ट्स हैं Orthodontic Treatment के। इनका हम, अगर आप orthodontist के पास टाइमली आते हैं तो हम इसका वहीं के वहीं इसका आपको सॉल्यूशन बताते हैं। तो देखिए, braces treatment is like any other treatment, ये और ट्रीटमेंट्स की तरह है, पर हमें इसके, इसको जानने के साथ-साथ इसके बेनिफिट्स और इसके साइड इफ़ेक्ट्स को भी जानना चाहिए और इसके प्रोज कॉन्स क्या हैं ये भी जानना चाहिए। और मेरा कहना यही है, मेरी आपको एडवाइस यही है कि आपको एक सर्टिफाइड orthodontist से ही ब्रेसेस का ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट लेना चाहिए, ताकि वो आपको सारे एस्पेक्ट इस braces treatment के क्लियर कर दे और आपका ट्रीटमेंट बहुत ही अच्छे से किया जाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप हमें अपनी कोई भी क्वेरी या मैसेज कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पर आप हमसे कॉल करके अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं, अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thanks for watching this video.